मेंट्रे करें राओ जोधा डेजरट पार्क के अंदर हैं यहां बड़े तरह की स्पीसिस हैं कहां जाता है यहांपर नगलग तरह की पिद लगाये हुए जो यहां कि स्पीशिस मिलती हैं और यह बोला गया है थाड़ा ध्यान से जाना नहीं तो खूजा हो गया आप काफी बड़ा है यह तो यहाँ पर विजिटर हाइलैक्स में क्या क्या देखने हैं विला सबसे पहले चीज थी गली 1.The park's earliest day leading visitors through a narrow hand vein canet of rocks which eventually open up to reveal a lonely aspect of the part and blue city 2.Rani sir The western range of the park is criss-cross with walking trails, one of which can lead you to a pair of small artificial freshwater lakes तो यहां पर अलग अलग तरह के पथर हैं और यहां पर सुवे सुवे आने का मज़ए अलग है मैं इससे में आया हूँ आठ बजे यहां पर और यहां पर रम पढ़ते जाएंगे क्या कैचीजे हमें यहां पर दिखेंगी हाथी नाला से पर ऊच्रीजे हाति नाला इस थेट वर में यहां जाने की मीज़ थी प्रफूप सब्सक्राइगे साथा इस यह लिए अच्छी प्रफ़ आणीक के यह लुएंगे इस भीजाएं भागे झाल चेंव बटकरों में इसे रोकिए हैं तो लोग पर आट के चेंगे पर छिपके लिया spider insects and plants अलग अलग तरह के plants दिखेंगे look out for the spicy spinny wispy and different kind of flower that are available तो यह अभी चह चहाने की आवाज आ रही है हम नीचे ओड जाते हुए राओ चोधा desert park अगर आप यहां पर आ रहे हैं तो पहले से आप guide book करवा लिजे हमारी जो गलती हुए हमने guide book नहीं करवाया हमें पता इन था इसके बारे में तो guide book हमने करवाया है नहीं पीछे आप देखिए जैसे पीछे वाला area नहीं ब्लॉक किया हुए आप डाओन व्य रहां तो फोल ईगोवाय यहां पर दोने हिंदी में लिखा हुआ है जो वह फार एंगल्शें में लिखा था क्या कि आपको दिखेंगे यहां पर हम देख लेजिक करेंगे यह बोध्शिश यहां पर बिल्कुल हम इसके अंदर जा रहे हैं अब कितने पुराने बोदे होंगे हमाई अब राओ जोधा का निर्मान कैसे हुआ था राओ जोधा का निर्मान जो था सत्रा पिसितर करोड साल पहले यहां पर मेक्टियोड गिरा था उसकी वज़ा से हुआ था बम अब अब जाते हुए अब जब मेक्टियोड गिरा था यहां पर तो यहां पर यह जो रॉक्स है यह बहुत पुरानी है बहुत सालों पुरानी रॉक्स हैं इतने करोडों साल पुरानी रॉक्स हैं और ओवर देपियोड टाइम हुआ क्या था यहां पर यह पूरा एरिया जो था वहां पर डैजर तो क्या कहा जबता मरुपर्देश जहां पर लाइफ रिथा थी तो यहां के राजा है जितने भी राजा हुए जोद्पूर के उन्होंने कुछ तो कुछ लोगों के लिए किया जैसे उन्होंने काफी सारे ग्राउंड बेल्स बनवाई और उसके बाद उन्होंने आर्टि विशल लेक्स बनवाई जैसे आपने उद्पूर जाएंगे यहां की यहां पर भी थोंड़ा कि इसकी स्हट प्लांट पूरे के पूरे अपनी मेवाड में हैली एरोप्लेन से हर जगा पे फिला दी अब हुआ क्या साथ साल बात जाकि यह पता लगा कि कीकर का जो पोधा है किसी काम का ही नहीं है क्योंकि उसकी पतिया बर्स नहीं घाते और जो उसकी जो लकड़ी है वो फनीचर बनाने काम नहीं आती तो इससे वेस्ट और उसकी विज़ा से क्या हुआ जो बाकी सारे थे पेड़ पोधे वो भी नस्ट हो गए विए कीकर ने सारी जमीन हत्या ली और बाकी सबको भी नस्ट कर दिया तो यह उन्नीस सो सक्तर साथ स के अंदर पता लगा तो अब क्या करें अब उन्होंने ये राओ जोधा डेजर्ट पार्क को बनाने का सोचा 2006 में ये बहत्तर हेक्टेर में फैला हुआ है और राओ जोधा जो थे ये वो थे जिनोंने पूरा जोतपुर बनाया था तो जोतपुर भी इनके नाम पे बनाया गया है अब यहां पर उन्होंने क्या किया दिफरेंट डिफरेंट सपीचिस पूधे की लेक्या है और उन्होंने पहले कीकर को उटाया है Peak कर को अंदने के लिए रोक काटी मैं और शॉक्ता का पूधा जो था जमीन में से उकता था तो जमीन लिए उसकी 45 पीड नीचे तक जाके उसकी जड़ से उसको उटाना पड़ा, नहीं तो दुबारा उख जाता था, तो इस तरह उन्होंने यहां से कीकर के सारे पेड़ उटाए, उसके बाकी सारे पेड़ लाला के यहां पर लगाए, जैसे आप देख रहो हैं यहां पर, यह चट्टान के अंदर भी तो बड़ी अलग तरह की आपू रोग दिखने बड़ेगा अब नेचरल लबर हैं और नेचरल वे में नेचर को जानना चाते हैं तो यह अच्छा प्लेस है गुमने के लिए अब हम आगे चलते हैं अब जैसे हम जा रहे हैं ऐसे लग बड़ी गुफा के इंदर जा रहे हैं इस तरफ भी रॉक है इस तरफ भी रॉक है और जैसे आप महरगर्ट फोर्ट में जाएंगे होगे तो हर जगा आपने देखा होगा यहां पर न छोटी छोटे घर बने हुए हैं किसके लिए पक्षि तो अगर कोई भी बंदा आके आक्रमन करता था रात को तो उससे वाइब्रेशन होती थी दिवारों में और उससे पता लग जाता था और बड़ चह चान लगता थे तो उससे आज पास की जो सोल्जर्स होते थे उनको पता लग जा था कि कोई ना कोई चरने की कोशिश कर र तो आज की टाइम में तो हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़े यूज़ कर रहे हैं पर नेचर का प्रियोग करना इस जैसे आप देखो गया हम जाते हुए थोड़ा मुझके रास्ता है जानेगा पर तब भी हम जाएंगे और धूब भी दिख रहे हैं कि यहां पर ठंड भी यह देखिए यह रॉक से अंदर उक ते ओगिए अब यहां पर कहा जाता है जब यह राऊज हो था डॉसर पर बना था यहां पर भ्र्टर तरह की इस पेइस तरह की बड़gers और अनिमल्स की और यहां पर गूमने का यह तरीका है यहाँ पर जो yellow yellow निशान है आप उसको follow करते रहे हैं अब जैसे याँ यह yellow निशान है हम इसको follow करना है और आगे चलते रहे हैं Nature तो यह है राओ-जोधा desert park यह yellow का निशान है तो यह yellow का निशान follow करें जैसे हमें बताए गया है तो यह वैसे यह आपर night cafe भी है वाव visitor center का समय है देखने का 8 a.m. to 5.30 p.m. and अप्रेट टु सेप्टेबर 7 a.m. to 6.30 p.m. and special early morning walk available 7 a.m. and 6 a.m. night cafe and natural shop 9.30 a.m. to 5 p.m. तो खाने का सवान भी लेगा यहाँ पर हो मया तो तब आता जब यहाँ पर बीच पर कीना की यह देख flowers इतना सभी फ्लावर लग रहे है अब यह कौन सी species है इसके बारे हो तो मुझे भी नी पता तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ अगली बार जब आप आएं या कभी भी आएं इस पार्क में तो एक गाइड करके लाएं जिसको यह सारी चीज़े के बारे हैं पता हो यहां से हमें सामने क्या देख रहा है महरांगड फोर्ट वो फोर्ट जो दुनिया का सबसे बड़ा फोर्ट है कल मैंने यहां की बहुत सारी वीडियो बना बना के आपको डाली दी सामने है महरांगड फोर्ट अमेजिंग व्यूवर सुब़ सुब़ आके मज़ा आ गए यहां तो अब देखते हैं कहां तक जाने हमें जहां तक यलो निशान लगे होंगे वही वही चलना है अगर नहीं समझाया तो वापस हो लेंगी इसी रास्ते से थंड़ेंड आवाज चलते हुए बर्ट की आवाज आते हुए पत्थोरों के बीचे काट के सड़क बनाएगी है लोग आके यहां पर इंजोई कर सके बर्ट के चैचाने की आवाज सामने महरांगड फोट पूरा पूरा दिखता हुआ अगर आप यहां से देखेंगे तो बहुत अच्छा नजारा आएगा आएगा आपको अब हम आगे चलते हुए तो यह है राओ जोदा देजर्ट पार्क अगर आपको नेचर लवर हैं स्पिशिस को इंटरस्ट है नेचर को देखने में तो यह बढ़ी अच्छी जगाए देखने के लिए इस गिलारी आते हुए लिए दल्ली में भी दिख जाती है तो यहां पर नोने जाने का रास्ता इस तरफ यह लो है निशन इस तरफ यहां से एंगल बार का रास्ता और यह लोग पार निशन इस तरफ आरार था पर उदर झालने का इस तरफ यह को अच्छा होई निकलने का तो अच्छा जाएगा अच्छा इस लोग निकल जाएगा एक जिग्रेट पर इस तो पर इस ने गो बूपने लेग दिखा जए ना कि कहला कि गलग लग पौन है जबुट्य दिखी दिखी थने सालो बाद उप्षिए लग जा प्यज़ा पर चिल्ले पर जाता है तो दोख्ड़ा है झालता जिसे झालता है झालता है झालता है